हाँ जी सर, ध्यान दीजिए, हमारा एग्जाम कैसा आएगा नहीं आएगा उन सभी बातों पे हम डिस्कशन करेंगे। अभी रेगुलर का पेपर हुआ तो काफी बच्चे सोच रहे हैं कि रेगुलर वाली प्रैक्टिस हो जाए तो बेटर है, और ऑनर्स का भी हुआ तो ऑनर्स का भी, तो डेफिनेटली वो दोनों क्वेश्चन हम प्रैक्टिस कर लेंगे। एग्जाम से पहले आपको मिल जाएगा उसका सॉल्यूशन। वेदर आपको आ, पूरा मैं डिटेलिंग में यहाँ पे क्वेश्चन कर दूंगा जिससे आपको दिक्कत नहीं होगी। सर जो एग्जाम का पैटर्न जो du ने जो रिलीज किया हुआ है सर, हम कैसा पेपर लेंगे? तो क्वेश्चन नंबर वन में ना हम चॉइस देंगे। क्वेश्चन नंबर जो वन होगा ना उसका एक ए पार्ट होगा और एक बी पार्ट होगा, और इसका और रखेंगे एक, और ए और के अंदर भी हम रखने वाले हैं ए पार्ट और बी पार्ट। सर मार्क्स कितने का डिटरमाइन है? दस पांच का रेशियो हो सकता है, आठ सात का रेशियो हो सकता है। ये क्वेश्चन नंबर वन है। यानी सर हो सकता है ये क्वेश्चन आपका पांच का हो और ये हो सकता है दस का हो, सेम हो सकता है ये क्वेश्चन दस का हो और ये क्वेश्चन पांच का हो, रेशियो ये है। सर पहला क्वेश्चन जो करेंगे वो कहां से सवाल आएगा हमारा, ये भी हम जान लेते हैं कि किससे पूछा जाएगा। जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आएगा ना, जो पैटर्न कहता है, कहता है सर हम फर्स्ट क्वेश्चन पूछेंगे चैप्टर नंबर वन से, और चैप्टर वन नंबर वन और चैप्टर नंबर आपका टू सर, यानी थ्योरी वाले चैप्टर से पूछेंगे और टाइम वैल्यू ऑफ मनी से पूछेंगे, टीवीएम से, time value of money. Sir और के अंदर कुछ भी पूछा जा सकता है, और के अंदर क्या पूछा जा सकता है, हो सकता है मेरा मन करे तो मैं यहां पे कोई अदर चैप्टर पूछ सकता हूं, लेकिन मैक्सिमम चांसेस है यहां पे आपका वो जैसे कि कॉस्ट ऑफ कैपिटल, या अभी रहने दीजिए कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा आपके लिए ये। और वाला भी मान के चलिए आपका इसी यूनिट से आ सकता है, और यहाँ पे क्वेश्चन ईओक्यू से पूछा जा सकता है आपका, और ईओक्यू के बाद कैश या रिसीवेबल मैनेजमेंट से पूछा जा सकता है। यानी थोड़ा सा पांचवें यूनिट को हम मर्ज करेंगे। तो पहला ये है सर, ये वाला थोड़ा सा ना आप पढ़ने में थोड़ा सा डिले करिएगा, क्योंकि थ्योरी जो है ऑलरेडी मैंने थ्योरी डाल दिए हैं, और आज आ, मैं थ्योरी का भी डिस्कशन वीडियो बना दूंगा जिसमें किसमें क्या लिखना है नहीं लिखना है वो सारी बातें भी डन हो जाएगी। तो सबसे पहले स्टेट आपको माइंड में क्वेश्चन क्लियर होना चाहिए कि पहला क्वेश्चन जो बनना है या टाइम वैल्यू ऑफ मनी और थ्योरी से। सर इसमें कौन कौन सी थ्योरी पूछी जा सकती है उस थ्योरी के भी बारे में मैं डिस्कस कर लूं जो फेमस थ्योरी है। एक है हमारा वेल्थ मैक्सिमाइजेशन है, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन है, सीएफओ का थ्योरी है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट के फीचर्स, इसके क्या क्या आपके फाइनेंशियल मैनेजमेंट और कॉस्ट अकाउंट में कई बार डिफरेंस भी पूछा जाता है। तो ऑल्दो सारे थ्योरी दिए हुए हैं, हो सकता है पॉसिबिलिटी यहाँ पे आपका टाइम वैल्यू ऑफ मनी का थ्योरी भी आ जाए कि टाइम वैल्यू ऑफ मनी क्या होता है नहीं होता है इससे रिलेटेड। तो यानी पहला क्वेश्चन फिक्स रखिए कि पहले दो चैप्टर से बनेंगे।
जो दूसरा क्वेश्चन बनेगा आपका सर, दूसरा क्वेश्चन बनेगा इसके अंदर ए पार्ट रहेगा और और में जो रहेगा ना वो ए और बी में रहेगा। यानी दूसरे क्वेश्चन का सर पैटर्न की जो तैयारी है वो इस तरीके से करनी है कि पहला क्वेश्चन आपका आएगा सिर्फ पंद्रह नंबर का, कोई ऑप्शन कोई कुछ नहीं। और दूसरा क्वेश्चन जो आएगा ना वो आ जाएगा आपका दस नंबर का और पांच नंबर का। सर ये किससे आएगा सर, चैप्टर भी बताइए। चैप्टर की हम बात करें तो ये वाला जो चैप्टर होगा वो होगा कैपिटल बजटिंग, कैपिटल बजटिंग। दूसरा सवाल बनता है सर हमारा कैपिटल बजटिंग से, जो पैटर्न कहता है हमारा। सर एक क्वेश्चन पंद्रह नंबर का, यानी थोड़ा सा मुश्किल सवाल आएगा और यहां पे थोड़ा सा इजी क्वेश्चन आएगा और एक साथ के साथ थ्योरी होगा सर। सर थ्योरी कौन सा होगा, ये ऑल्सो कैपिटल बजटिंग का हो सकता है। थ्योरी भी आपका कैपिटल बजटिंग का होगा। कैपिटल बजटिंग का थ्योरी का मतलब सर आपका इसके अंदर पेबैक पीरियड क्या होता है, आईआरआर क्या होता है, एआरआर क्या होता है, पीआई क्या होता है, नेट प्रेजेंट वैल्यू से आप क्या समझते हैं, ये सारी चीजें पूछा जाएगा। कैश प्रॉफिट क्या होता है, इन सारी चीजों पे डिस्कस किया जाएगा, यानी प्रैक्टिकल के बेस पे थ्योरी रहेगा। लो जी दूसरा क्वेश्चन तैयार हो गया हमारा कि दूसरा क्वेश्चन इस पैटर्न पे तैयार होगा। अगली बात करते हैं सर क्वेश्चन नंबर तीन जो बनेगा वो कहां से बनने वाला है सर। सवाल नंबर तीन की अगर हम बात करें कहां से बनेगा, आपके एग्जाम के लिए माइंड पूरा एकदम प्रिपेयर होना चाहिए। नो डाउट आपका पेपर देखिए इतना मुश्किल मैं कहूंगा जो कर रखा है उनके लिए तो है ही नहीं मुश्किल, और इतना मुश्किल आता भी नहीं है। इसके अंदर जो हमारा ए पार्ट रहेगा और बी पार्ट हमेशा डेफिनेटली, और इसके और में भी रहेगा हमारा ए पार्ट और बी पार्ट क्वेश्चन पेपर में। मैं रेगुलर का भी दिखा दूंगा सर। इसका मतलब कैपिटल बजटिंग के चॉइस में आएगी। हाँ बिल्कुल, अभी मैं सारी बातों को चैट भी पढ़ लूंगा, एक बार बस मेरी बातों को खत्म होने दीजिए, उसके बाद सारे सवालों का जवाब दे देंगे हम। सर ये जो चैप्टर बनेगा ना किससे बनेगा सर, ये बनेगा हमारा एक तो लीवरेज से, ये हमारा होगा एक तो लीवरेज से, एक होगा ईबीआईटी से सर, एक होगा कॉस्ट ऑफ कैपिटल से, एक होगा सर वैल्यू ऑफ फर्म से। यानी इस पूरे जो यूनिट को बनाएंगे ना वो घुमा फिरा के तोड़ मरोड़ के इन चार चैप्टर से बनाएंगे और में भी, तो यानी उनका पूरा ऑब्जेक्टिव पूरा हो गया सर। लीवरेज भी पूछ लिया, ईबीआईटी भी पूछ लिया, कॉस्ट ऑफ कैपिटल भी पूछ लिया और वैल्यू ऑफ फर्म भी पूछ लिया। सर ये वाला यूनिट अकेला पंद्रह नंबर का नहीं पूछा जाएगा, इस यूनिट के अंदर पार्ट रहेंगे और पार्ट क्या रहेंगे सर, वही ए और बी पार्ट, सात आठ सात आठ का रेशियो रहेगा, ये दस पांच का रेशियो रखेंगे, तो ये वाला यूनिट ये कंप्लीट हो जाता है। सर क्वेश्चन नंबर जो चार पूछा जाएगा कहां से पूछा जाएगा, क्वेश्चन नंबर चार की हम बात करें तो सर क्वेश्चन नंबर चार जो पूछा जाना है वो पूछा जाएगा सर हमारा ए पार्ट होगा इसका, और सर और में आपका ए और बी पार्ट देखने को मिलेगा। सर एक बड़ा चैप्टर बड़ा कॉन्सेप्ट यहाँ से भी निकल के आता है सर। सर बड़ा चैप्टर बड़ा कॉन्सेप्ट कैसे? इसमें से जो क्वेश्चन पूछा जाएगा सवाल में से, एक तो हमारा होगा यहाँ पे किसका सर, एक होगा यहाँ पे हमारा एमएम अप्रोच का डिविडेंड वाला। एमएम अप्रोच सर चैप्टर का नाम है डिविडेंड पॉलिसी, चैप्टर का नाम डिविडेंड से बनेगा ये, डिविडेंड पॉलिसी। सर चैप्टर का नाम बनेगा डिविडेंड पॉलिसी, याद रखिएगा। एक एमएम का आएगा, पूरे पंद्रह नंबर का क्वेश्चन एमएम का आया तो, बाकी वॉल्टर और गॉर्डन का आया तो यहाँ पे दो पार्ट होगा, एक में वॉल्टर गॉर्डन का थ्योरी और एक में प्रैक्टिकल, तो इससे बनेगा। जो कि डिविडेंड तो इतना आसान है कि पूछो मत आप। लेकिन डिविडेंड करने का ना प्रैक्टिस में जो बच्चे हैं ना, आप समझिएगा, डिविडेंड आपको तब तक समझ में नहीं आएगा जब तक ये वाला यूनिट नहीं आएगा। ये दोनों यूनिट आपस में लिंक है। ये यूनिट करने के बाद डिविडेंड आप एक घंटे में भी निपटा सकते हैं, लेकिन डायरेक्ट डिविडेंड करेंगे तो सर बहुत दिक्कत हो सकती है। सर इसके अंदर क्या रहेगा सर, मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है, इसके अंदर क्या रहेगा आपका, अगेन ए और बी पार्ट के अंदर बट जाएगा ये, और ए और बी पार्ट में बट जाएगा सर। इसमें जो एक पूरा का पार्ट रहेगा ना आपका, बच्चे कह रहे हैं थ्योरी कितने का रहेगा, तो इसका मैं बता देता हूं आपको। थ्योरी यहां पे एक बनने वाला है मेजरली, मेजरली थ्योरी यहां पे एक पूरा क्वेश्चन हो सकता है ए पार्ट में 15 मार्क्स का पूरा थ्योरी हो, और यहां पे आएगा आपका working capital, working capital sir working capital के अलावा और कुछ भी आएगा क्या? बिल्कुल आएगा आपका ऑपरेटिंग साइकिल, और क्या आएगा सर, और कैश बजट या रिसीवेबल मैनेजमेंट आ सकता है, यानी यूनिट नंबर फाइव आएगा आपका। तो सर थ्योरी कितने नंबर का आएगा, तो पहले क्वेश्चन में मान लेते हैं कि हमारा थ्योरी मार्क्स कोट करता है दस नंबर का। दूसरे क्वेश्चन में मैं थ्योरी को मार्क नहीं करने वाला, क्योंकि सर इसमें प्रैक्टिकल जब ऑप्शन है, अगर आप पूछते हो सर पेपर कितने का आएगा तो डेढ़ सौ का आएगा, तो आप वैसे थ्योरी काउंट मत करिएगा, इसमें से आपका पूरा प्रैक्टिकल है, तो मैं बोलूंगा दूसरे क्वेश्चन में थ्योरी आ ही नहीं रहा। तीसरे क्वेश्चन में भी थ्योरी नहीं आ रहा, चौथे क्वेश्चन में भी पंद्रह का आ रहा है तो नहीं आ रहा। इस क्वेश्चन में एक और आ रहा है हमारा कितने नंबर का सर, पंद्रह नंबर का थ्योरी आ रहा है, बाकी प्रैक्टिकल भी है। तो टोटल आप मान के चलो आप पच्चीस से लेके तीस नंबर तक आपको थ्योरी काउंट जो कि कंपलसरी करने हो सकते हैं वो मिलेंगे आपको पेपर में। सर थ्योरी कौन से होंगे, थ्योरी के मैंने बीस इंपॉर्टेंट थ्योरी बताए हुए हैं, उसी में से मान के चलिए आप कम से कम नाइन्टी परसेंट थ्योरी उसी में से कवर हो जाएगा। मैं उस थ्योरी को भी डिस्कस करूंगा। तो सर ये था पूरा हमारा exam pattern. अब हमें क्या चैप्टर पहले कर लेना चाहिए जिससे हमारा इजी हो, कहां से कौन से क्वेश्चंस करने कर लेने चाहिए उसकी मैं बात करूंगा। तो।